यह है मेरा नया लैप्टॉप जो की असूस ब्रैंड का है लैप्टॉप के उपर बहुत ही अच्छी लाइनिंग डिजाइन दी गई है लैप्टॉप के निचले हिस्से में रबड के सर्कल्स दिये गए हैं जो की ग्रीप बनाए रखते हैं यह ग्रीप स्पीकर नहीं है बॉटम अप में भी आपको रबड टिखाई देगा यह लैप्टॉप बहुत ही पतला है राइट साइड पर दिया गया है डीवीडी ड्राइड लैप साइड पर है चार्जिंग पॉर्ट एंड यूएस्बी टाइप सी पॉर्ट विच इस रिवर्सेवल एंड 3.1 cooling fan दिया है और उसके बाजो में ethernet cable और उसके बाजो में HDMI और यह blue वाला USB port 3.0 है जो की speed में काम करता है और दूसरा वाला 2.0 है जो थोड़ा slow है और आपको मिल जाता है यहाँ पे एक headphone jack ऑल्सो खुल जा सिम सिम 15.6 full HD display which is anti glare and anti reflective HD camera और दो noise cancelling microphone and notification light औल्सो इसमें बुंबाट sound के लिए sonic master का audio भी दिया गया है यह design है वो design नहीं है वो speaker है जो इसमें से audio आता है तहां पे asus की branding है इसमें full size keyboard भी मिल जाता है वो बहुत ही comfortable है की प्रेस भी बहुत ही fast है यह laptop शुरू करते है पांच सेकेंड में यह laptop चालू हो जागा है इसमें मैंने windows creator's update भी install कर दी है जो की अभी कल ही release हुई थी Windows 10 के futures की list तो बहुत ही लंबी है इसलिए मैं अगर बता हूँ तो बहुत ही तेर हो जाएगी Windows 10 को मैंने अलग से purchase किया है वर्थ 8,000 रुपीज अब इसके specifications बता देता हूँ आप लोगों को अन्वीडिया का 2GB graphics card है विट बैटरी इसका बेट है 1.9 kg only विच इस लाइटेस्ट आप ओल इट है 24 मॉन्स आप वारंटी और वन टीबी यूज इंटरनल स्टोरेज और सोनिक मास्टर आडियो और है आइटरी का 7th जेनरेशन लेटेस्ट प्रोसेशन इसकी रहाटेस्ट RAM अपग्रेडेबल 12GB तक है तो मैंने इसमें अपग्रेड करके अलग से 8GB की RAM डलवाई हुई है इसके माउस पेड में गेस्टर भी सपोर्टेड है जिससे तू फिंगर से आप पेज अपडाउन कर सकते है या थ्री फिंगर से टैप्स देख सकते है ऐसे बहुत से गेस्ट यह लैप्टॉप मुझे ओवरॉल पढ़ा है 50,000 रुपीज में सब्सक्राइब करो ना